Hi guys, this is dosauterah here. आज मैं आप लोगों के डिमांड पे एक बहुत मज़ेदार वीडियो बनाने जा रहा हूँ, जो आई होप आप लोगों को बहुत पसंद आएगा और इस वीडियो से आप लोग सेल्फ trading भी सीख पाओगे। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, मेरा ऑलरेडी एसेट्स सेलेक्टेड है, टाइम फ्रेम भी सेलेक्टेड है और एज you know that मैं वन मिनट की ही ट्रेड प्लेस करता हूँ और मुझे पसंद है वन मिनट की ही ट्रेड करना। और अब मेरा इन्वेस्टमेंट भी पहले से ही सेलेक्ट है, पंद्रह सौ रुपये मैंने सेलेक्ट करके रखा हुआ है। जैसा आप देख रहे हैं मेरे लाइव अकाउंट में करीब तेईस हज़ार रुपये हैं। तो मैं यहाँ से स्टार्ट करूँगा trading और कंपाउंडिंग आज कोई कंपाउंडिंग नहीं करूँगा, आज बस मैं Candlestick psychology पे हर कैंडल में ट्रेड प्लेस करने की कोशिश करूँगा और आपको बताऊँगा। लेट्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब देखते हैं हम मतलब हमारा ये सक्सेसफुल होता है या नहीं होता है, ये तो बात की बात है। तो चलो सबसे पहले हम एक, एक काम करते हैं और इस वीडियो को देखते हैं कहाँ तक पहुँचता है जी। चलो सबसे पहले हम एक काम कर रहे हैं, इस, ये इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं और ये देखो जूम कर लिए हैं। अब मेरे हिसाब से देखो अभी मैं एक, एक चीज़ बता रहा हूँ आपको। देखो red green red green red green ये फॉर्म बन रहा है ना एग्जैक्टली, तो मतलब इसका मतलब ये ग्रीन बनेगी, तो उसका मतलब ये अगली वाली रेड बनेगी। तो अगर ये वाली ग्रीन बनी तो मैं अगले रेड के लिए जाऊंगा, लेकिन अगर ये रेड बनी और आते आते मतलब पिछली वाली जो ग्रीन है, मतलब पहले रेड है, पिछली रेड है, उससे पिछली जो ग्रीन है उसके बॉडी तक ये उतना ही रहो। जैसे देखो अभी देख लिया, तो अभी मैं जस्ट मैं ग्रीन के लिए ऊपर चला गया। क्यों गया मैं बताता हूँ आपको। देखो यहाँ मैंने अब ट्रेड ओपन किया है और क्यों किया है आपको बता देता हूँ। जो यहाँ पे मैंने अप इसलिए ओपन किया है, जो देखो ग्रीन वाली जो पिछली बनी, सॉरी रेड वाली जो पिछली बनी है उससे रेड है, वो उसके पीछे जो एक और ग्रीन है बड़ी सी, उसका ही इतना मतलब ये आपकी पिछली वाली जो अभी बन रही है उतना ही बना है। तो यहाँ से मार्केट ये फिर से रिवर्स ऊपर जाने की कोशिश करेगा, इसीलिए मैंने यहाँ पे अप का लिया, कोई और रीज़न नहीं था जिस कारण से मैं ये अप के लिए लिया है। और ये देखो हमारा ये यहाँ पे प्रॉफिट होना चाहिए, लेकिन देखते हैं क्या होता है। trading है, यहाँ पे प्रॉफिट लॉस होते ही रहता है, तो इसमें तो वैसे भी हम कोई कंपाउंडिंग तो कर नहीं रहे हैं, जो लॉस हो जाएगा तो सारा बैलेंस चला जाएगा। पंद्रह सौ रुपये का इन्वेस्टमेंट है, बस ये कर रहा है। देखो मैं चाहूँ तो कंपाउंडिंग करके अपना प्रॉफिट कर सकता हूँ, लेकिन मैं ये वीडियो सिर्फ आप लोगों के लिए बना रहा हूँ, जो आप लोग समझोगे कैसे Candlestick psychology पे ट्रेड किया जाता है, इसीलिए मैं ये वीडियो। देखो हमारा ये प्रॉफिट हो गया इस हिसाब से। अब देखो हमारा ये प्रॉफिट हो गया, प्रॉफिट को मारो, अभी छोड़ो प्रॉफिट को, हम बस कैंडल प्रेडिक्ट करेंगे, आप लोगों को समझाने की कोशिश करेंगे मैं यहाँ पे कैसे ट्रेड प्लेस कर रहा हूँ, बस आप लोग समझने की कोशिश करना और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। अगर वीडियो को स्किप करोगे तो गारंटी आपको थोड़ा भी समझ नहीं आएगा।
एक बार वीडियो आप ना समझो, दोबारा देखो, तिबारा देखो, कंटिन्यूसली चार बार पांच बार देख डालो, ऑलरेडी आपको समझ आ जाएगा। मैं ना कोई एक ट्रेड दो ट्रेड नहीं प्लेस करूंगा, मैं कंटिन्यूसली यहाँ पे ना कम से कम मेरे हिसाब से मैं यहाँ पे कोशिश करूंगा दस प्लेस करने की। दस में से मेरा कितना प्रॉफिटेबल होता है वो आप देखो। I hope यहाँ पे मुझे आ, एक देखो ये ये देखो यहाँ से मार्केट में मेरे हिसाब से देखो पर्सनल मैं एक बात बताता हूँ, मेरा को एक जोन होता है, मैं उसी जोन में trading करता हूँ जिस जोन में एक प्लेस होता है। ये देखो यहाँ पे ये ख़त्म हुआ तो मैं यहाँ के लिए एक और ट्रेड प्लेस करूँगा। ये हाँ ये देखो मैंने अप के लिए यहाँ पे प्लेस किया। अप के लिए मैं क्यों किया हूँ थोड़ा देखो, अप के लिए मैं इसलिए किया हूँ, जो पिछली वाली देख लो अभी दो रेड बन रही है दो ग्रीन, तो मैं ये होप किया हूँ यहाँ ये वाली रेड बनने मतलब ग्रीन बनने के लिए, सॉरी रेड बनने के लिए, लेकिन था नहीं तो इसको रेड तो नहीं, इसको ग्रीन बनना चाहिए, तो मैंने इसलिए ग्रीन के लिए प्लेस किया है। जो मार्केट जो है देख लो, मार्केट यहाँ से ऊपर भागने की कोशिश किया था, मार्केट पिछली वाली जो बॉडी है उसकी बहुत सॉलिड बॉडी है, देख रहे हो ना आप, बहुत सॉलिड बॉडी है, जिस कारण से मैंने प्रेडिक्ट किया जो ये मार्केट ऊपर जाएगी। अगर ये ऊपर भी नहीं गई तो इसका ना शैडो अच्छा खासा छोड़ करके हमको ये प्रॉफिट दे देगी। देखो देखो जैसा मैंने कहा वैसा हो रहा है, तो ये प्रॉफिट हमको दे देगी। तो लेट्स सी, देखते हैं हमारा लास्ट सेकंड तक एट सेवन सेकंड अभी लेफ्ट है, तो फिर इस सेकंड के बाद हम देखेंगे क्या होता है हमारे साथ। और ये हमारा आई थिंक प्रॉफिट हो गया। और देखो जैसा मैंने आपको कहा था उस हिसाब से ये हमारा प्रॉफिट हो गया। अब हम अगले कैंडल के लिए प्रेडिक्ट करेंगे, तो मैं आप लोगों से बताऊंगा। देखो ये कैंडल अभी जिस हिसाब से जा रही है, देखो मैं थोड़ा दिखा देता हूँ आपको जूम इन करके। और ये देखो अभी मार्केट जो है ना, मेरा एक जोन होता है, देखो ये जोन जो है मेरा ना, इस जोन में मैं प्रॉफिट अच्छे से कर लेता हूँ। मैं वन रेड फिर ग्रीन फिर रेड ग्रीन फिर रेड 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 फिर ग्रीन ग्रीन, इस टाइप का जोन जो होता है ना मेरा बहुत ही फेवरेट है, इसलिए मैं इस जोन में बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट कर लेता हूँ। और वही जो मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर भाग जाता है तो फिर मेरा भी लॉस होने लगता है, तो मैं भी वहाँ पे कन्फ्यूजिया आ जाता हूँ। लेकिन बट चलते हैं अब यहाँ पे और देखते हैं। अभी हमारा ये ये कैंडल ख़त्म होने के लिए नाइनटीन सेकंड लेफ्ट है, फिर भी हम देखते हैं क्या होता है। और मैं एक बात बोलूँगा आप लोगों को, आप लोग वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करना। वीडियो स्किप करोगे तो आप कुछ नहीं सीख पाओगे, गारंटी बोल रहा हूँ, आप लोग कुछ नहीं सीख पाओगे। इसीलिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करके। और यहाँ पे मैं एक और ट्रेड प्लेस किया, यहाँ पे फिर से मैंने अपने प्लेस किया अपवर्ड डायरेक्शन के लिए। अपवर्ड डायरेक्शन के लिए मैंने क्यों किया अब मैं आपको बताता हूँ। देखो यहाँ पर मैं अप के लिए किया इसलिए मार्केट दो रेड दो ग्रीन फिर दो रेड बना दी एग्जैक्टली। फिर यहाँ पे क्या बनना चाहिए, ग्रीन बनना चाहिए, जैसे मैंने आपको पहले कहा था, तो इसीलिए मैं यहाँ पे ग्रीन के लिए गया हूँ। अब देखो ये मार्केट ये प्रॉफिट हमको देती है, ये कैंडल या ये कैंडल हमें लॉस देती है। बस आप लोग देखते जाओ, स्किप मत करना, आप लोग समझोगे। और देखो ये मार्केट नीचे आ गया है, तो ये मार्केट थोड़ा मेरे को मेरे हिसाब से नीचे नहीं आना चाहिए, इसको ना ऊपर जाना चाहिए। बट देखते क्या होता है, क्योंकि जैसा मैंने जहाँ पे देखो दो रेड दो कैन दो ग्रीन फॉर्म हुआ, फिर जाके यहाँ पे दो रेड फॉर्म हुआ, तो इसको ना ग्रीन फॉर्म होना ही चाहिए। और यहाँ पे देखो थोड़ा जहाँ पे वो मार्केट स्टार्ट हुआ था, रेड वाली जो है मार्केट स्टार्ट हुआ वन मिनट में और वहीं पे ख़त्म भी हुआ था, इसीलिए मार्केट ऊपर भी इतना शैडो नीचे भी इतना शैडो। देखो ये भी हमारा प्रॉफिट हो गया, तो ऊपर भी नीचे इतना शैडो था, ऊपर भी इतना, इसीलिए मार्केट थोड़ा जंप करके नीचे आया था, जंप किया था, नीचे आ गया था, जिस कारण से मैंने वहाँ पे अप के लिए ट्रेड लिया था। तो चलो ये डाउन बन रही है और कोई बड़ा कोई बहुत ज़्यादा ऊपर जा करके नहीं बन रही है, तो मतलब हमारा लेवल से ही मतलब एक एक टाइप का वहाँ पे एक छोटा सा रेसिस्टेंट बोल लो, तो वहीं से नीचे आ रहा है। तो वहीं से आप देखते हैं मार्केट थोड़ा देख लेते हैं और जूम कर लेते हैं, जूम इन कर लेते हैं, उसके बाद देखते हैं। देखो मार्केट थोड़ा मैंने हिस्ट्री देख लिया है, अब मैं जूम कर लेता हूँ। आई होप आप लोगों को वीडियो समझ में आ रहा होगा। फिर जा कर के हम ये देखो, ये मार्क ये वाला अगर कैंडल हम मतलब एक अच्छी अच्छी खासी मतलब ये वाला कैंडल अच्छी खासी रेड बन गई, मतलब जो पिछली तीन कैंडल पहले जो एक बड़ी सी ग्रीन है उसके उसके बॉडी, उसका जितना भी बॉडी फॉर्म है उसके नीचे वहाँ तक बन गई। तो मैं अगले के लिए फिर से अप के लिए और ये देखो अप के लिए मैं चला गया हूँ, अप के लिए इसलिए गया हूँ जो वहीं तक बनी, और वहाँ तक अगर नहीं भी बनी ऊपर तक भी बनी तो थोड़ा देख लो आप लोग जंप हुआ है, जंप करके नीचे से फिर ऊपर बनने की कोशिश किया है, मतलब जहाँ से मार्केट खत्म हुआ था वहाँ से नहीं बन के थोड़ा जंप नीचे करके फिर से ऊपर जाने की कोशिश किया है। तो मार्केट अगर नीचे भी आई ना थोड़ा, तो ये अपनी औकात दिखाने के लिए ऊपर जाएगी ही जाएगी, थोड़ा भी नीचे। ये देखो और थोड़ा नीचे आ, नीचे आ, ये देखो यहाँ तक आनी चाहिए थे मार्केट, यहाँ तक आई। अब यहाँ से ये भी हो सकता है यहीं पे रह सकता है, लेकिन यहाँ से ऊपर जाने की कोशिश है, क्योंकि थर्टी सेकंड बिफोर ही ये मार्केट यहाँ तक आ चुकी है, तो इसका मतलब ये अगला जो अभी जो थर्टी सेकंड है तो उसको ऊपर लेके जाएगी और ये हमारा प्रॉफिट करके देगी। ये मैं बोलता हूँ इस मार्केट में ये होता है, ये जो मार्केट होता है ना शैडो वाली, ये मेरा फेवरेट मार्केट है, इसमें मैं प्रॉफिट अच्छे खासी करता हूँ। वही सॉलिड सॉलिड कैंडल जब बनता है ना बॉडी के तरह, वो मेरे को पसंद नहीं है, इसलिए मैं उसमें नहीं करता हूँ। तो इस मार्केट में मुझे बहुत पसंद है। और ये देख सकते हो आप लोग, ये देखो प्रॉफिट हो गया, जैसा मैंने आपको कहा था ये प्रॉफिट हो गया। अब हम अगले के लिए प्रेडिक्ट करेंगे और ये देखो ग्रीन बनने की कोशिश कर रहा है और ये मार्केट भी अभी सही जा रहा है, मतलब हमारे हिसाब से सही है जोन, मतलब ग्रीन रेड ग्रीन रेड वाला। तो जूम कर लिए, फिर भी देखिए अब हमको आ, ये देखो खाली मार्केट ये ऊपर की तरह यहाँ से शुरू ना हो जाए बस इसका। देखो यहाँ पे शैडो अच्छी खासी बना दी है मार्केट, तो आई होप यहाँ पे मुझे आ, मतलब अगली ये देखो थर्टी सेकंड लेफ्ट मतलब था वो भी चला गया, तो अब हम यहाँ पे ट्रेड प्लेस नहीं करेंगे, तो अगले जो कैंडल होगी उस पर हम ट्रेड लेंगे। और ये खाली लेंगे जो देखते हैं जो कहाँ पे ये मार्केट क्या पोजीशन दिखाता है, इंड का इंड कहाँ पे होता है, क्योंकि ये अच्छी खासी शैडो बनी है, तो शैडो बनी है तो फिर भी देखते हैं हम लोग क्या होता है।
तो यहाँ पे मेरे हिसाब से एक ट्रेड ये, ये यहाँ पे डाउन के लिए मैं लूँगा। यहाँ पे मैं डाउन के लिए इसलिए गया जो मार्केट मतलब 10-15 सेकंड पीछे ही मतलब कितना शेडो बनाया हुआ था और 10-15 मिनट में इतना फील कर देगा ऊपर से भाग जाएगा, तो मतलब अगली बार ये फॉल्स दिखा रहा है, अगली बार ये इसको डाउन औकात दिखाने के लिए नीचे आएगी, ये गारंटी है मेरा। मतलब 15 सेकंड पहले भाई साहब तुम बहुत नीचे थे, अचानक 15 सेकंड मतलब बाद 15 सेकंड में अपनी औकात दिखा के खूब ऊपर चले गए, तो फिर जाके तुम्हारी भी औकात अगली कैंडल दिखा देगी। ये देखो अब नीचे आएगा, ये अब आएगा तो भाई कैंडल है, हम भी मतलब देखो क्या होता है, अब तो बोल नहीं सकते हैं, सही साला निकल गया तो ऊपर तो लेने का देनी पड़ जाएगा, लॉस हो जाएगा, बट कोई नहीं, नीचे आना चाहिए क्योंकि ये 15 सेकंड पहले ये ऐसा था। तो अब देखते हैं क्या होता है। ये देखो आ गई, देखो औकात दिखा दिया इसको, इसने औकात देखो, मैंने बोला था ना आपको, ये इसने भी 15 सेकंड पहले ही औकात दिखाया, 15 सेकंड में मतलब बहुत नीचे होकर के ऊपर चला गया, और इसने भी दिखा दिया, मतलब 15 सेकंड इसका भी जैसे ही मतलब ये था तो डाउन बनना शुरू हो गया। अब देखो 1 0 और ये हमारा प्रॉफिट हो गया। तो वीडियो तो मेरे को बहुत मज़ा आ रहा है, अब आप लोगों को कितना मज़ा आ रहा है वो आप लोग जानो भाई, बस वीडियो का स्किप मत करना। आए मैं गारंटी देता हूँ आप लोगों को साइकोलॉजिकल trading सिखा दूंगा, जो कैंडल कैसे अपना मतलब कभी-कभी एक जोन होता है जिस जोन में कैसे काम करती है कैंडल, वो मैं आप लोगों को गारंटी आपको सिखा दूंगा। बस आप लोग खाली वीडियो को देखते रहना, वीडियो को स्किप मत करना, वीडियो देखोगे तभी आप लोग कुछ समझ पाओगे। और देखते हैं अगला कैंडल के लिए हम लोग थोड़ा तैयार हो जाते हैं। और ट्रेड प्लेस का हमारा अमाउंट सब सेम ही रहेगा, कोई बढ़ाना नहीं है, क्योंकि अगर बढ़ा देखो मैं आप लोगों को बताने के लिए मैं मेरा पहले से ही इन्वेस्टमेंट सेलेक्टेड है, ऐसा रहता तो मैं पहले से इन्वेस्टमेंट सेलेक्टेड नहीं करता और मेरा कंपाउंडिंग करके 2-4 मिनट 10 मिनट में मैं कंपाउंडिंग करके प्रॉफिट लेके निकल लेता, लेकिन आप लोगों को समझाने के लिए मैंने एक सेलेक्ट कर दिया है। और देखो अब नेक्स्ट के लिए अब 5 सेकंड लेफ्ट है, 4 सेकंड लेफ्ट है। आप देखते हैं यहाँ पे एक, ये देखो अब के लिए ओपन तो कर दिया, हाँ मैं अब के लिए यहाँ पे ओपन तो कर दिया, अब के लिए मैं क्यों ओपन किया, यहाँ पे देखो गैप, गैप बना है, लेकिन एक चीज़ मैं आप लोगों को बताता हूँ, यहाँ मैंने अब के लिए इसलिए गया कि गैप बनी है, इसको फिल करके ऊपर जाना है, समझे, इसको ना गैप फिल करके ऊपर जाने के लिए इसको बनाएगा, ऊपर जाना है इस कैंडल को, इसलिए। लेकिन मैं इसलिए थोड़ा अभी डर रहा हूँ कि ये थोड़ा मतलब उछल गया है, ये कैंडल जैसे ही ख़त्म हुआ उस टाइम में तो ऐसे ही उछल करके ऊपर गया है, मतलब वहाँ से थोड़ा मुझे डर था इसलिए। लेकिन अब चलो ये भी 30 सेकंड तक ऊपर है तो मतलब ये और था ऊपर रहेगा और ये हमारा प्रॉफिट हो जाएगा, तो इसमें भी हमको डरने की कोई बात नहीं है। लेकिन उछाल मार दिया था ना, जैसे ही मैंने ट्रेड प्लेस किया उछाल करके ऊपर लग गया, तो जहाँ से मार्केट स्टार्ट हुआ है तो ऊपर ग्रीन बनेगा और यहीं तक देखो, यहीं तक बॉडी इसका बनना चाहिए, कोई ऊपर नहीं जाएगा। ये देखो और थोड़ा और थोड़ा, ये देखो यहाँ और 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 ये देखो ये बना, और यहाँ से ना आ, अगली देखेंगे यहाँ से क्या होता है, ये थोड़ा अगर ऊपर चली गई तो इसका मार्केट है, मार्केट अपना औकात दिखाने के लिए मतलब वो डायरेक्शन ले रहा है, मतलब एक मूवमेंट ले रहा है जो मैं अब ऊपर के लिए ऊपर चलूँगा। ऐसे करके आप समझोगे तो बहुत जल्दी समझ जाओगे। तो थोड़ा देखते हैं इस मार्केट, थोड़ा हिस्ट्री देख लेते हैं क्या होता है। देखो अभी मार्केट एक जोन में ही है, उस जोन को क्रॉस नहीं किया है, जिस कारण से देख लो आप लोग का ये जोन जूम कर लेता हूँ मैं। ये देखो इसमें ना, ये देखो अब मुझे ना यहाँ पे आई थिंक ये देखो ये ग्रीन वाली भी मुझे उम्मीद थी यहाँ से अच्छी बॉडी और ग्रोथ बनेगी, बट इसमें भी शैडो बन रही है, समझ रहे हो। ये मुझे लगा ये अच्छा खासा इसमें बनेगा और ये ऊपर जाने की कोशिश, मतलब कंटिन्यू ऊपर जाएगा जहाँ से मैं trading बंद कर देता, लेकिन इसमें भी शैडो बन रहा है, तो मतलब ये बेवकूफ़ बनाने की मुझे कोशिश कर रहा है। तो मैं यहाँ पे एक ट्रेड प्लेस कर दिया, ये देखो डाउन के लिए प्लेस किया, क्योंकि मैं बताया था ना आपको 15 सेकंड पहले इसने भी अपनी औकात बदली है, मतलब नीचे आकर के शैडो बना करके फिर से 15 सेकंड, मतलब 4-5 सेकंड में तुम ऊपर चले जाओगे, ऐसा होने थोड़ी नहीं देंगे हम। हम भी इधर बैठे हैं, देखो डाउन के लिए निकल गया, मज़ा तो आ रहा है मुझे तो बहुत, मतलब आज मेरे को भी मिरेकल ही लग रहा है जी, ये कैसे हो रहा है यार, इतना कैसे मैं प्रेडिक्ट कर सकता हूँ। कंटिन्यूसली प्रेडिक्ट कर रहा हूँ और वो भी प्रॉफिटेबल हो रहा है, तो मेरे लिए भाई सब ऊपर वाले की दया है। देखो ये डाउन गया और ये बहुत ही अच्छा बॉडी के साथ अगर बन रहा है तो मतलब मेरे लिए थोड़ा रिस्की हो जाएगा, क्योंकि बॉडी बनी तो नेक्स्ट वाली भी नीचे जाएगी और उसके बाद डाउन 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 डाउन, मतलब मार्केट अपना मूवमेंट ले लेगा। तो इस हिसाब से हम यहाँ पे देखेंगे और मूवमेंट नहीं लेने देंगे, बस खाली शैडो की तरह बन जाए ना, थोड़ा शैडो बन जाए इधर, तो प्रॉफिट तो होना ही है। और देखते हैं अगली वाली, देखो five four three two one zero, ये हमारा प्रॉफिट हो गया है। बॉडी भी अच्छी खासी बनी है, कोई हलचल भी नहीं किया। ये देखो यहाँ जो सॉलिड बॉडी के साथ रेड बनी है, इसका मतलब है अब मार्केट एक डायरेक्शन लेना स्टार्ट कर देगा। अब कंटिन्यू रेड होगा या ग्रीन, शैडो टाइप की कैंडल नहीं बनेगी, लेकिन शैडो टाइप की कैंडल नहीं बनेगी, क्योंकि मार्केट अभी अभी एक मैं बताया था आपको, जो मार्केट जब अपना एक मूवमेंट ले लेती है ना, फिर वहाँ पे प्रेडिक्ट करना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि मार्केट अब ऊपर जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, फिर नीचे नीचे आ रहा है, तो वो हो जाता है। जब मार्केट कभी एक ऊपर एक नीचे, एक ऊपर एक नीचे, तो इसमें आप ट्रेड लेके जीत भी मतलब प्रॉफिट भी कर सकते हो। चलो मैं अब जूम करके दिखा देता हूँ आपको। आ, ये देखो थोड़ा जूम इन हो गया। ये देखो मार्केट अब देखो नीचे जाने की अब कोशिश कर रही है, तो फिर भी हम एक काम करेंगे, यहाँ गुड, यहाँ पे बहुत ही अच्छा फॉर्म हुआ है, तो जाएगा प्रॉफिट। मैं अवॉइड यहाँ से देखो, अगर ये अच्छा खासा कर दिया ना तो फिर मैं यहाँ पे अवॉइड कर दूंगा। चलो एक डाउन के लिए मैं ले लेता हूँ यहाँ पे। ये देखो मैंने, ओह मैंने मुझे प्लेस करना चाहिए जहाँ से स्टार्ट हुआ ना वहीं पे, लेकिन थोड़ा नीचे लग गया है। तो थोड़ा मैं बताता हूँ आपको, मैंने आपको पहले क्या बताया था, यहाँ पे मार्केट एक मतलब जो बोला था ना आपको, जो मार्केट यहाँ से एक मूवमेंट ले रहा है, मतलब डाउन का मूवमेंट ले रहा है, इसी हिसाब से मैंने ये ट्रेड ओपन किया है। यहाँ पे मेरा ट्रेड ओपन करने का कोई चांसेस नहीं था, बिल्कुल भी नहीं था, लेकिन मैंने यहाँ पे इसलिए ट्रेड ओपन किया है जो आप लोगों को बोर भी फील ना हो, और मैं कर दिया है जो मार्केट अब डाउन के लिए लेगा तो मतलब ये डाउन जाएगी तो हमारा सक्सेसफुल हो जाएगा, नहीं जाएगी तो फिर अगली बार प्रॉफिट कर लेंगे। अगर ये ग्रीन बन गई, ग्रीन बनी तो इसका मतलब अगली वाली जो बनेगी वो ग्रीन बनेगी, समझे। अगर ये रेड बनी तो फिर इसका मतलब मार्केट अपना मूवमेंट ले रहा है। तो ये देखो अब हम देखते हैं क्या हो रहा है। नाइन सेकंड अभी भी लेफ्ट है। अगर ये डाउन जा रही है तो नेक्स्ट वाली भी मुझे लगता है डाउन ही जाएगी, बट हम वहाँ वेट करेंगे और देखेंगे। देखो ये हमारा प्रॉफिट हो गया और ये वाली भी डाउन ही जाएगी, तो देखते हैं। अभी तो ग्रीन जा रही है बट देखेंगे यार, मार्केट अपना मूवमेंट ले रही है तो यहीं से हम स्टॉप भी कर देंगे, लेकिन अब देखते हैं क्या होता है। आई होप देखो उस हिसाब से इस कैंडल को भी रेड बननी चाहिए, बट ये ग्रीन बन रही है। अब मुझे लगता है ये अपना डायरेक्शन लेके मानेगी और मुझे लॉस में डालेगी, गारंटी ये मुझे लॉस में डाल के रहेगी, क्योंकि ये अब मूवमेंट नहीं है। देखो मैं एक जोन बता रहा था आपको, वो जोन है ऊपर से आप देख लो, एक जोन है, मतलब एक ऊपर से अगर आप ट्रेंड लाइन ड्रॉ करोगे दोनों साइड से तो उस जोन में मैं trading करता हूँ। तो ये जोन मेरा हट गया हुआ है, फिर भी हम देखेंगे यहाँ पे। ये देखो इस कैंडल को भी अब रेड में जाना नामुमकिन हो गया है। अब नेक्स्ट वाली देखेंगे क्या होता। ये देखो, ये देखो, ये भाई ये क्या हो गया भाई, ये तो ऊपर जा रहा है। अब देखते हैं कैंडल में वेट करूँगा मैं, अब वेट करूँगा क्योंकि अब वेट ही करना मेरे को पड़ेगा। आप लोगों को आई होप, मतलब मैं सॉरी बोलता हूँ आप लोगों को, मतलब इस कैंडल में मैं ट्रेड नहीं ले पाया क्योंकि यहाँ पे थोड़ा मूवमेंट मेरा मुझे थोड़ा अनप्रेडिक्टेबल लग रहा है, जो मैं प्रेडिक्ट नहीं कर पा रहा हूँ जिस कारण से। बट आप लोग वेट करो, आप लोगों को बोर नहीं फील होने दूंगा। अगली वाली में लेंगे, टेंशन मत लो, अगली वाली में ट्रेड लेंगे यार, एक लॉस होगा दूसरा प्रॉफिट कर लेंगे, बस खाली देखते जाओ। ये जो जोन है ना, ये मेरे लिए मतलब अमृत है, अमृत, बस खाली देखते जाओ। आई होप ये वीडियो आपको बहुत पसंद आ रहा होगा। और हाँ एक बात बता देता हूँ आपको, और नहीं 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 सेवेंटी से देखो ये रेड आने आने लगी, मतलब यहाँ पे मुझे चांसेस है प्रॉफिट करने के। और जूम कर लेता हूँ, चलो मैं जूम करता हूँ सबसे पहले, और यहाँ पे मुझे प्रॉफिट है, मुझे जो लग रहा है ये देखो सेवन सेकंड, और ये लेफ्ट, और ये तो ग्रीन में ही अगर रही तो यहाँ पे इसका मतलब प्रॉफिट है। और यहाँ पे मैं ये देखो मार्केट भी इसी जोन में है। अब देखते ओपन करना स्टार्ट यहाँ पे करेंगे और एक एंट्री ढूंढते हैं सबसे पहले, क्या बोलते हैं आप लोग, एक एंट्री ढूंढेंगे और उसी हिसाब से लेंगे। तो यहाँ पे मुझे डाउन के लिए जाना चाहिए और क्या भाई, अब, अब चलो ऊपर, ऊपर जा, ऊपर जा, ऊपर जा, ऊपर जा, ऊपर जा, ऊपर, और ऊपर जा, और ऊपर जा, ये आ, ले लिया मैं यहाँ पे डाउन के लिए लिया हूँ। यहाँ पे डाउन के लिए मैं क्यों लिया हूँ, ये जोन जो है ना मेरा, उसी जोन के लिए मैं लिया हूँ, जो एक जोन में बता रहा था ना, उसी जोन में चल रहा है, उसी जोन के लिए मैं लिया हूँ। जो ये वाली नेक्स्ट पिछली वाली जो कैंडल थी वो उसको ग्रीन बनना था, लेकिन वो रेड बन गई, रेड बन गई, तो इसीलिए मैं यहाँ पे ऊपर जा करके ऊपर से नीचे के लिए ले लिया, ये भी डाउन बनेगी। बट ये क्या हो रहा है भाई, नहीं नहीं बनेगी बनेगी और नीचे आएगी और ये भी हमारा प्रॉफिट होगा। तो देखते हैं क्या होता। अरे भाई ये क्या हो गया, ओ शिट, ये लॉस हो गया यार। यहाँ मैंने एक गलती कर दी, ये मैंने नहीं सोचा कि एक कैंडल डाउन जाने मार्केट अपना डायरेक्शन ले सकती है। अरे शिट यार, ये मैं नहीं सोचा जो जो एक कैंडल डाउन जाएगी, मतलब रेड, रेड भी बन सकती है, उसके बाद मार्केट अपना डायरेक्शन लेकर के ग्रीन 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 करके फॉर्म करके निकल सकती है। ये मैं नहीं सोचा, ये मेरे से गलती हुआ, जिस कारण से मैं यहाँ पे लॉस का मुझे सामना हुआ। बट कोई बात नहीं, अगर एक लॉस हुआ तो हमारा प्रॉफिट ही हो रहा है, तो अगली बार में हम प्रॉफिट करेंगे और देखेंगे क्या होता है। बस ये कैंडल थोड़ा मैं देखो, अभी तो ये कैंडल में ट्रेड नहीं ले सकते हैं, फिर नेक्स्ट कैंडल के लिए लेंगे। लेकिन अगर ये ऊपर के लिए गई तो देखते हैं क्या होता है। आई होप और थोड़ा ऊपर जाना तो फिर मैं ऊपर के लिए ले लूँगा। ऊपर जा, ऊपर जा भाई, ऊपर जा, थोड़ा एफर्ट डाल, और डाल, और डाल, नहीं उतना पसंद नहीं आया एकदम स्पीड में। तो मैं यहाँ से एक ट्रेड डाउन के लिए लेता हूँ, क्या बोलते हो, ये डाउन के लिए मैं लिया। अरे भाई यहाँ ना, चलो एक डाउन के लिए लिया हूँ और देखता हूँ क्या होता है। ये दो और ले लेता हूँ, रुको, ये ऊपर गई ना, दो और ले लिया, जो इन केस अगर नीचे वाला लॉस हो जाएगा तो ये हमारा प्रॉफिट कर देगा, समझे। इसीलिए मैं तीन ट्रेड ओपन कर दिया हूँ। ये देखो, इसको बोलते हैं, ओ शिट यार, ये क्या हो गया, ये तो ऊपर जा रहा है, ये क्या करें, इमोशंस देखो, ये इमोशंस में मैंने तीन ट्रेड ओपन कर दिया, जबकि मार्केट ऊपर के डायरेक्शन जा रही है। ये देखो मार्केट एक लॉस हुआ है, मुझे ज़बरदस्त नहीं है, इसको कहते हैं इमोशनल trading, जिससे ओह यार, इसी को कहते हैं इमोशनल trading. अब देखो मार्केट ये ऊपर जा रहा है, फिर भी मैंने डाउन का ले लिया, मतलब क्या, क्यों? क्योंकि मेरा पिछला लॉस था, मुझे लॉस बर्दाश्त नहीं हुआ, जिस कारण से मैं उसको करने के लिए इसी मतलब इस, इस कैंडल में मुझे रुक जाना चाहिए था, बट कोई बात नहीं। ये देखो, ये देखो फोर थ्री, ओ सिट सिट, नीचे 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 नीचे, ओ सिट, चलो भाई हमारा प्रॉफिट हो गया है और हमको यहीं पे वेट कर, मतलब स्टॉप कर देना चाहिए, क्योंकि मार्केट अब कंटिन्यूसली ऊपर जा रहा है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखो मार्केट अब रॉकेट की तरह ऊपर निकल गया, देख रहे हो। मार्केट अब एकदम स्टॉप कर देना चाहिए, अब हमको यहाँ पे नहीं ट्रेड करना चाहिए। मैं आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो बहुत पसंद आया होगा, वीडियो में बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। और तो वीडियो अगर पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे फ्यूचर में और ऐसी वीडियो लाऊं, आप लोग जल्दी देखकर अपना प्रॉफिट बुक करें trading से। तो और हाँ, अगर आप लोगों को trading रिलेटेड कोई भी क्वेश्चंस हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा टेलीग्राम का लिंक होगा, वहाँ से ज्वाइन करके मुझे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई भी तुरंत दे दूँगा। तो फिर और क्या, और हाँ, वीडियो बहुत आप लोगों को पसंद आएगा। वीडियो अगर नहीं समझा होगा, नहीं समझे होगे आप लोग तो दोबारा देखना, तिबारा देखना, चार पांच बार देख डालना, आप लोग को हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा। और मेरा प्रॉफिट आई थिंक ट्वेंटी थ्री थाउजेंड था, अभी थर्टी थ्री थाउजेंड हो गया, मतलब टेन थाउजेंड प्रॉफिट हो गया, वो भी सही है। आप लोगों के, के लिए ये वीडियो बनाया हूँ। अगर मुझे ऐसा रहता तो मैं trading कंपाउंडिंग कर लेता, प्रॉफिट कर लेता, बट बस आप लोगों को समझाने के लिए वीडियो बनाया हूँ। आई होप आप लोगों को बहुत समझ में आया होगा। और चलते हैं, मिलते हैं अब अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।